क्या साजित खान को नहीं लगती है प्रयांका चौधरी स्ट्रॉंग कंटेस्टेंट अखिर जनता हुई है क्या इस बात से सहमत क्या है पूरी अपडेट चलिए आपको पताते है इस वीडियो में नमश्कार मैं हूँ जोदी पाठक और आप देख रहे हैं फीफा फूल्स ज निम्रित सुंबल तो यह सारे कंटेस्टेंट जो है वो फिलहाल स्ट्रॉंग बनकर हमें दिख रहे हैं इन फाक्ट वाइल का रेंट्री के अगर बात करो विकास मनतला वो भी काफी स्ट्रॉंग ऑपीनियेटट हमें नजर आ रहे हैं और कल का जो वीकेंड का वार था जब विक्ति यह सल्मान खान, साजीट खान से पीछते हैं कि अगर उन्हें मिले तो किसको नॉमिरेट करना चाहिए कौन स्ट्रॉंग लगता है तो वो सभी का अला नाम लेते हैं से सुंबुल का लेते हैं पर अंकित अर्चिना शिव निमृत स्टैन यह सभी का नाम लेते हैं लेकिन प्रियांका का नाम नहीं लेते हैं वो तो उन्हें नहीं लगता कि प्रियांका strong contestant है तो इस पर आखिरकार कितने लोग जो जनता है audience है कितनी सहमत है तो मैं आपको बता दूँ कि जादा तर लोग जो है इस बात से बिलकुल भी असहमत है क्योंकि लोगों को लगता है कि प्रयांका जो है वो सबसे जादा strong contestant है बाकी सभी के मुकाबले क्योंकि कोई कहता है कि साजित खुद strong नहीं है वो क्या बोलेंगे rest my case फिर लोग लेट हम कम आउट यार विल नो वाट ही इस गोई ओन वाट इस गोई ओन फिर साजित के बोलने से क्या ही फरक पड़ता है I think Ankit Gupta is the strongest among all deserving winner Priyanka साजित है क्या he is not important you will know the answer on finale night where Priyanka strong है I am thinking about that why didn't he took Priyanka's name तो ये सारी बाते audience के बीच में हो रही है कि जब साजित खाने नहीं नाम लिया प्रियंका का तो जनता करिये कहना है कि भाई जादा तर लोगों को लगता है कि Priyanka strong contestant है आप को क्या कुछ कहना चाहेंगे कि आप साजित खान के जो strongest contestant की list है उनके असाब से वाप उनसे सहमत है या नहीं जो भी आपकी राहे बता दीजो कॉमेंट सेक्शन में और देखते रहे फीवा फूल से तरीकी के अप्टेट्स के लिए हुआ है